असलाव अलेकूम क्या हाल है आज हम बनाने जा रहे हैं वन मिनिट माइक्रोवेव मग केक आज हम ब्राउनी बनाएंगे जब भी आपका केक खाने का मन करें यह ज़रूर ट्राइ करें मग में 1.5 टेबल स्पून बटर या ओईल ले ले इसमें 30 ग्राम चॉकलेट डाल दे और इसे 30 सेकेंड के लिए माइक्रोवेव कर ले आपको टाइम 30 सेकेंड भी लग सकता है या उससे कम में भी हो जाएगा 2 टेबल स्पून ब्राउन शुगर आप वाइट शुगर भी ले सकते हैं 2 टेबल स्पून मिल्क यह रूप टेंपरिचर पर है थंडा बिलकुल नहीं है अब इसे अच्छे से मिक्स कर ले चार टेबल स्पून ओल परपस फ्लार आप मैदा भी ले सकते हैं 1-4 टीजपून बेकिंग पाउडर अब सारी चीज़ों को अच्छे से मिक्स कर ले आप यह जरूर बनाए यह बहुत ही सॉफ्ट और टेस्टी बना है अगर आपके घर में बच्चे हैं तो ने यह बना कर जरूर खिलाए एजिस को क्लीन कर ले और इसे 1 मिनिट या 1 मिनिट 30 से के लिए माइक्रोवेव कर ले क्योंकि सभी के माइक्रोवेव का टाइमिंग अलग होता है मैंने इसे 1 मिनिट के लिए रखा था यहां पर मैं चॉकलेट सिर्फ आट कर रहे हूं यह उप्शनल है मग ब्राउनी बनकर तयार है आप इसे जरूर ट्राइक करें और मुझे फीडबैक दें चलिए अब हम अगली रेसिपी देखेंगे यहां पर मैंने वन मिनिट लावा मग केक बनाया है यह भी बहुत आसान है बनाने में तो चलिए देखते हैं इसका बनाने का तरीका मग में यहां पर मैंने वन टेबल स्पून बटर लिया है आप ओल भी ले सकते हैं त्री टेबल स्पून मिल्क यह रूम टेंपरेचर पर है ठंडा बिलकुल नहीं है तू टेबल स्पून शुगर इसे अच्छे से मिक्स कर ले त्री टेबल स्पून ओल पपस फ्लार यह आप मैदा भी ले सकते हैं वन फोट टेश्पून बेकिंग पाउडर तू टेबल स्पून कोको पाउडर यह अनस्विटेंड है अब सारी चीजों को अच्छे से मिक्स कर ले आप यह भी जरूर ट्राइक करें यह भी बहुत अच्छा बना है इसके एजिस को क्लीन कर ले यहां पर मैंने डाक टॉकलेट यूज किया है आप जो मर्जी चाहें यूज कर ले और इसके बैटल को इसे कावर कर ले और इसे 1 मिनेट के लिए या 1 मिनेट 30 सेकेंड के लिए माइक्रोवेव कर ले लावा केक बन कर तैयार है आप इसे ज़रूर आए करें अगर आप मेरे चैनल पर नहीं है तो इसे लाइक शेरो सस्क्राइब करें चलिए अगले रेसिपी में हम फिर मिलेंगे तब तक के लिए अल्ला हाफीज